आप सभी अभ्यर्थियों का एक बार फिर से हमारे चैनल 72 Pioneer For Education पर हार्दिक अभिनंदन। आज हम लोग CTET PAPER 2 सामाजिक विज्ञान वर्ष 2012 का दूसरा पेपर है। 2011 का एक चर्चा कर चुके हैं, यानी कि हम पेपर संख्या 3 में आ गए हैं। ठीक है, पहले आप पूरा पेपर देखें और उसके बाद अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। ठीक है, और चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ बिना टाइम गंवाए। पहला प्रश्न है हमारा, किस काल में कर प्रथा का विशिष्ट महत्व था? पहला ऑप्शन है महाजनपद, दूसरा है गुप्त काल, तीसरा है हड़प्पा सभ्यता और चौथा है वैदिक काल। अगर हम यहाँ पर बात करें इस पे चर्चा के पर्पज से, तो मैं आपको बता दूं कि गुप्त काल जो है उसको कहा जाता था क्या? गुप्त काल को कहा जाता था कर प्रथा का विशिष्ट महत्व इसमें कहलाता था। क्यों कहलाता था? जो प्राचीन भारत में गुप्त काल में है कर प्रथा का विशेष महत्व था, क्योंकि गुप्त काल को प्राचीन भारत में स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता था। ठीक है, स्वर्ण काल नॉर्मल बात कर रहे हैं स्वर्ण काल की। ठीक है, लेकिन अगर वास्तुकला का स्वर्ण काल की बात आ जाए, किसका? वास्तुकला का स्वर्ण काल, तो आप ध्यान रखिएगा वो आएगा मुगल काल। और मुगल काल के अगर अंदर जाएंगे तो शाहजहां आएगा। ठीक है, वास्तुकला का स्वर्ण काल, ये आपको बात यहाँ पे ध्यान में रखनी है, जो दूसरा प्रश्न बन सकता है। स्वर्ण काल गुप्त काल को कहा जाता है। स्वर्ण काल क्यों? क्योंकि यहाँ कर का जो विशेष महत्व था और यहाँ की आय का स्रोत भी जो है गुप्त काल में कर ही था। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर घूमने को कहा जाता है। पहला है कक्षीय समतल, दूसरा है प्रतिदीप्ति वृत्त, तीसरा विकल्प है घूर्णन और चौथा विकल्प है परिक्रमण। अगर हम बात करें कि जो परिभ्रमण क्या है और परिक्रमण क्या है, इसकी दो गतियां हैं पृथ्वी की। एक तो इसके अपने अक्ष पर घूमना, ठीक है, और दूसरा है सूर्य के चारों ओर घूमना। ठीक है, कंफ्यूजन करता है आदमी को। और जो ये अक्ष पर घूमती है ये घूर्णन कहलाता है। क्या कहलाता है? घूर्णन कहलाता है। और अपने अक्ष पर घूमना परिभ्रमण कहलाता है। जब शब्द आपको कंफ्यूजन के लिए आ जाएगा तब आपको दिक्कत आएगी, यहाँ शब्द परिभ्रमण कहलाएगा। और जब सूर्य के चारों ओर जब चक्र लगाती है तो परिक्रमण आएगा। और सरल सा आप ये ध्यान रख सकते हैं कि जैसे हम मंदिर जाते हैं तो परिक्रमा करते हैं, हम खुद घूमते हैं, ठीक है ना, तो वो परिक्रमण हो गया। सरल सा आपको सबसे सरल याद रह जाएगा। और जब आप सूर्य को जल देते हैं तो आप अपने ही जगह पे घूमते हैं तो वो घूमना कहलाता है, यानी घूर्णन कहलाता है, ठीक है। अब पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर घूमने को क्या कहते हैं? पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर घूमने कहा जाता है परिक्रमण, और पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना परिभ्रमण कहलाता है। अब अगर हम और बात करें कि पृथ्वी की जो परिक्रमा का मार्ग है वो निश्चित है, और उस निश्चित मार्ग को कक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? कक्ष। और अगर और आगे जाएं तो पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुके होने और परिक्रमण गति से, परिक्रमण कौन सा? सूर्य के चारों ओर, इससे ऋतुएं बनती है। क्या बनती है? ऋतुएं। और अपने अक्ष पे घूमने से दिन रात होते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर विशिष्ट क्वेश्चन जो बन रहे हैं इस पे चर्चा करना जरूरी है, इसीलिए प्रश्न पत्र थोड़ा लंबा चलेगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है कि निम्न में से किस भारतीय साहित्यिक धरोहर का अर्थ है गुरु के पास जाकर या समीप बैठना? तो ये तो आपने पढ़ा ही होगा कि उपनिषद का अर्थ होता है गुरु के पास या समीप बैठना, ठीक है। उपनिषद दो शब्दों से मिलकर बना है, उप धन निषद, ठीक है। और उप का अर्थ क्या होता है? उप का अर्थ होता है समीप और निषद का मतलब होता है बैठना। इस प्रकार उपनिषद का अर्थ क्या हो गया? समीप बैठना। और उपनिषद की रचना वेदों के दार्शनिक व्याख्या के लिए की गई है और उपनिषदों की जो संख्या है वो आपकी 108 है, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब प्रश्न संख्या चार, भारत में मुंडा जनजाति किस क्षेत्र में निवास करती है? तो पहला ऑप्शन है दुर्ग, दूसरा है कुल्लू, तीसरा है छोटा नागपुर और चौथा है बस्तर। तो छोटा नागपुर पठार जो है वहां पर मुंडा जनजाति निवास करती है, ठीक है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या पांच, जब किसी व्यक्ति या समूह को किसी प्रतिरूप के साथ जोड़ दिया जाता है तो उसे कहा जाता है <laughs> प्रताड़ित, मूर्ति, भेदभाव, रूढ़िबद्ध। तो जब किसी प्रतिरूप के साथ हम जुड़ जाते हैं, यानी कि किसी पिछली चल रही क्रियाओं से अगर हम जुड़ जाते हैं, परंपराओं से जुड़ जाते हैं, तो वो रूढ़िबद्ध कहलाता है, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 का संबंध है।
तो यहाँ पर जब 21 की बात कर रहा है तो 21 में जीवन का अधिकार है। ठीक है, अब अगर आगे आपको यह भी पूछा जा सकता है कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार किससे संबंधित है, तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है वो 32 से संबंधित है, जिसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा भी कहा। क्या कहा? संविधान की आत्मा। ठीक, किसको कहा? अनुच्छेद 32 को। फिर लिखा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो 25 से 28 अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है। फिर अपना है समानता का अधिकार, वो है 14 से 18। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है कि खालसा की स्थापना करने वाले निम्न में से कौन थे? पहला विकल्प है गुरु गोविंद सिंह, दूसरा है गुरु तेग बहादुर, तीसरे हैं गुरु नानक देव और चौथे हैं गुरु अंगद देव। अब अगर गुरु गोविंद सिंह की बात करें तो इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी, ये दसवें गुरु थे। कौन से गुरु थे? दसवें गुरु। अब अगर हम यहाँ पर जो ये सिख धर्म है इसके जो संस्थापक हैं वो गुरु नानक देव थे। कौन थे? गुरु नानक देव, ये इसके संस्थापक थे। और अब यहाँ पर जो और गुरु हैं, गुरु तेग बहादुर, इनको जो है मृत्यु या फांसी पर चढ़ा दिया था। किसने? औरंगजेब ने। ये सब विशिष्ट होते हैं अपने आप में कि इनके साथ कुछ न कुछ घटनाएं घटी है। ठीक है, फिर अगर गुरु अंगद देव की बात करें तो इन्होंने लंगर व्यवस्था को स्थायी किया था, जो लंगर आज अमृतसर में लगती है। और जो गुरु तेग बहादुर को भी फांसी मिली थी और एक गुरु और थे जिनको फांसी मिली थी, वो थे गुरु अर्जुन देव। कौन थे? अर्जुन देव। और अर्जुन देव को फांसी किसने दी थी? अर्जुन देव को फांसी दी थी जहांगीर ने। ठीक है, ये आपको ध्यान रखने वाले प्रश्न है जो आगे चल के पूछे जा सकते हैं, क्योंकि 2012 में छोटे प्रश्न भी पूछे गए थे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, विश्व शांति का विचार किस मुगल शासक ने आगे बढ़ाया? पहला ऑप्शन हुमायूं, दूसरा जहांगीर, तीसरा अकबर, चौथा शाहजहां। तो यहाँ का सही जवाब है अकबर। ठीक है, तो विश्व शांति के विचार को मुगल बादशाह अकबर ने आगे बढ़ाया और अकबर ने विशेष प्रयास किए कि सभी धर्मों की विशेषताओं को मिलाकर एक नए धर्म का स्थापना की जाए और उस धर्म का नाम रखा उसने दीन ए इलाही, ठीक है। और इसकी स्थापना कब की इन्होंने? 1581 में, ठीक है। 1581 में इन्होंने दीन है इलाही धर्म चलाया, जो सभी धर्मों का मिश्रण था, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, कित्तूर के ब्रिटिश विरोधी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? पहला ऑप्शन है रानी चंपा, दूसरा है नाना फादानिश, तीसरा है अहिल्याबाई होलकर और चौथा है रानी लक्ष्मीबाई। ये तो आपको पता ही है, झांसी से थी, ठीक है। और इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नेतृत्व किया था, तो ये तो हो नहीं सकती जो सबको याद है। यहाँ का जो हमारा आंसर है वो है रानी चेन्नम्मा। ये क्या थी? किटूर की, किटूर यानी कर्नाटक में पड़ता है, और ये वहाँ की रानी थी किटूर की, और इन्होंने ये जो आंदोलन किया वो 1824 में किया था, ठीक है। आप ये ना समझ लेना कि इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया, इन्होंने 1824 की क्रांति में भाग लिया था। अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है स्थान, लोग, वस्तुएं व प्रकृति जो किसी भी जीव को घेरे रहती है कहलाता है। तो पहला ऑप्शन लिखा है पर्यावरण, दूसरा जैविक संसाधन, तीसरा स्थलमंडल, चौथा है परिवेश। अब पर्यावरण का मतलब क्या होता है? परिधन आवरण, जिसका अर्थ है हमारे चारों ओर का परिवेश। और परिवेश के अंतर क्या क्या आता है? स्थान आते हैं, लोग आते हैं, वस्तुएं आती है, प्रकृति आती है, यानी स्थलमंडल, वायुमंडल और जलमंडल तीनों आ जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो सही ऑप्शन होगा वो होगा परिधन आवरण, यानी कि पर्यावरण, ठीक है। परि का मतलब होता है चारों ओर, मैंने आपको वहाँ मैथ में भी बताया था। और आवरण का मतलब होता है एक घेरा, जिसके अंतर्गत स्थान, लोग, वस्तुएं, प्रकृति जैसी चीजें होती है जो जीव को घेरे रहती है, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, पिंड जिनमें अपनी ऊष्मा प्रकाश नहीं होता है वो तारों की रोशनी से चमकते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? अब अगर हम बात करें कि ऐसे पिंड जो सूर्य के चारों ओर तो चक्कर लगाते हैं लेकिन इनका स्वयं का प्रकाश और ऊष्मा नहीं होती है, तो ये जो हमारे हैं क्या कहलाते हैं? पहला है ग्रह, दूसरा है खगोलीय पिंड, तीसरा है तारा, चौथा है तारामंडल। तो जिनके पास खुद की ऊष्मा और प्रकाश नहीं होता है वो ग्रह कहलाते हैं, और जिनके पास खुद की ऊष्मा और प्रकाश होता है वो तारे कहलाते हैं, ठीक है। इसका विपरीत हो जाएगा। और अब आगे प्रश्नों की बात करते हैं। तारामंडल, नक्षत्र मंडल, ये भी सारी बातें हैं। नक्षत्र मंडल की अगर हम बात करें तो आरसा मेजर या बिग बियर एक नक्षत्र मंडल है, ठीक है। और अब आगे चलते हैं।
अब हमारा प्रश्न है, निम्न में से वायुमंडल की कौन सी परत वायुयान की उड़ान के लिए आदर्श है? तो मैं आपको बता दूं कि जो परतें हैं, पहली परत होती है क्षोभ मंडल, ठीक है, दूसरी परत होती है समताप मंडल, फिर तीसरी परत होती है आपकी कौन सी, मध्य मंडल, ठीक है, और मध्य मंडल के बाद होती है आपकी बाह्य मंडल, और बाह्य मंडल के बाद होती है बहिर्मंडल, ठीक है। अब अगर क्षोभ मंडल की अगर हम बात करें तो क्षोभ मंडल में क्या होता है? क्षोभ मंडल में जो है ये सबसे निचली परत है पृथ्वी की, पहली बात तो ये समझ लो आप। फिर मनुष्य एवं जीव जंतु सभी को ऑक्सीजन इसी परत में मिलती है। जो बादल है, वर्षा है, कोहरा है, बादल फटना है, ये सारी घटनाएं यहाँ पर होती है। फिर आती है बात समताप मंडल की। समताप, इसके नाम से ही पता चलता है कि इसका तापमान बराबर है और ये हवाई जहाज के उड़ने के लिए सही है, ठीक है। अब अगर हम बात करें समताप मंडल जो है, समताप मंडल में एक पतली सी परत होती है, वो होती है ओजोन परत, ठीक है। और इसका क्या काम है? इसका काम है सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोकना। और इस परत की जो मोटाई है वो डोबसन से मापी जाती है, डोबसन इसका इकाई है। और इस समय लॉकडाउन चल रहा है तो जो ओजोन छिद्र था, जो ओजोन होल है, वो इस समय भर रहा है, क्योंकि इस समय प्रदूषण न के बराबर है, नदियां साफ हो रही है, क्योंकि उनका कोई इस्तेमाल नहीं कर रहा है। अब इसके आगे अगर हम चलते हैं तो वो है मध्य मंडल, जो समताप मंडल के ठीक ऊपर है। और जब अंतरिक्ष से वायुमंडल में प्रवेश करने वाले उल्का पिंड होते हैं वो इस परत में आकर राख हो जाते हैं। अब अगर हम बाह्य मंडल की बात करें तो बाह्य मंडल को आयन मंडल भी कहते हैं और यहाँ इस परत में रेडियो एक्टिव तरंगें होती है और सभी कृत्रिम उपग्रहों का संचालन इसी मंडल से होता है। और फिर बचता है बहिर्मंडल, जो हीलियम और हाइड्रोजन गैसों से बना है और ये मंडल जीवन के लिए, मानव जीवन के लिए उपयोगी नहीं है और सबसे ऊपरी परत जो है बहिर्मंडल है। ठीक है, अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
अब हमारा प्रश्न संख्या तेरह, जब कोई शिलाखंड दबाव एवं कठोरता के कारण परतदार सेल में बदल जाता है उसे कहते हैं। पहला ऑप्शन है अवसादी सेल, दूसरा है प्रारंभिक सेल, तीसरा है आग्नेय सेल और चौथा है कायांतरित सेल। अवसादी सेल परतदार चट्टान होती है जो आग्नेय सेल एवं कायांतरित सेल के अपक्षय एवं अपरदन के कारण बनती है और इस प्रकार के सेल में जीवाश्म पाए जाते हैं। यानी कि ये सेल कौन सी है? अवसादी है और आग्नेय और कायांतरित के क्षय रूप से बनती है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, जब बहुत सी औद्योगिक इकाएं एक दूसरे के नज़दीक स्थित होती है और अपनी नज़दीकी का लाभ उठाती है वो कहलाता है। यानी कि बहुत सारी इंडस्ट्रीज एक जगह इकट्ठी हो जाती है तो क्या कहलाती है? पहला कह रहा बाजार अर्थव्यवस्था, दूसरा कह रहा समनुक्रम उत्पादन, तीसरा कह रहा औद्योगिक तंत्र, चौथा कह रहा है औद्योगिक क्षेत्र, इंडस्ट्रियल एरिया। ठीक है, इसको इंडस्ट्रियल एरिया कहते हैं। जब बहुत सारी औद्योगिक इकाएं एक जगह पर नज़दीक नज़दीक में स्थापित हो जाती है तो ये औद्योगिक इकाइयां कहलाती है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्न में से कौन से वनों की पत्तियां के गिरने का निश्चित समय नहीं होता है, इसलिए कभी वो अनावृत नहीं दिखते हैं। पहला ऑप्शन है शीतोष्ण सदाबहार, दूसरा है शीतोष्ण पर्णपाती, तीसरा है उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती और चौथा है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। तो इस कंडीशन में जिनकी पत्तियां नहीं गिरती है उसमें आते हैं उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन, क्योंकि इस क्षेत्र में 200 सेंटीमीटर के लगभग वर्षा होती रहती है जो जलवायु के अनुकूल है और यहाँ पेड़ों की पत्तियां नहीं झड़ती है। ये वृक्ष जो हैं उत्तर पूर्व में, भारत पश्चिम घाट में, अंडमान निकोबार में और विषुवतीय प्रदेश में पाए जाते हैं। रबड़, महोगनी, रोजवुड और आबनूस जो है इस तरीके के वृक्ष हैं जो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में पाए जाते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब है भारत की सर्वोच्च कानून निर्माण संस्था है। पहला ऑप्शन है राष्ट्रपति, दूसरा न्यायपालिका, तीसरा संसद, चौथा प्रधानमंत्री एवं उसका मंत्री परिषद। तो संसद जो है वो भारत की सर्वोच्च कानून निर्माण संस्था है और इसे केंद्रीय व्यवस्थापिका भी कहा जाता है। और संसद का गठन कैसे होता है? लोकसभा राज्यसभा प्लस राष्ट्रपति। ठीक है, ये संसद का फॉर्मूला है। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या सत्रह, जब राज्य धार्मिक क्रियाओं में किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करता है तो उसे कहा जाता है प्रभुसत्ता, राजतंत्र, स्वेच्छाचारी, धर्मनिरपेक्षता। आपको पता है जहां सभी धर्मों को समान भाव से देखा जाता है वो धर्मनिरपेक्ष कहलाता है। जैसा कि अपने भारत में धर्मनिरपेक्ष माना जाता है, जहां भारत का कोई राष्ट्रीय धर्म नहीं है, हम ये भी कह सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर सभी धर्मों का समान आदर होता है। जैसे धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो बताया था अनुच्छेद 25 से 28 के बीच। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न क्या अठारह, संसाधन जो किसी क्षेत्र में पाए जाते हैं परंतु जिनका अभी उपयोग नहीं किया गया है उन्हें कहा जाता है। पहला बेकार संसाधन, दूसरा मूल्यवान संसाधन, तीसरा संभावित संसाधन, चौथा वास्तविक संसाधन। जैसे अभी नवंबर माह में आया था कि ईरान के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने कहा था कि हमारे खुजिस्तान में पेट्रोल के और कुएं मिले हैं, संभावित हैं, यानी कि वो चीज़ें हैं, यानी संभावना है। तो ऐसे संसाधन हमारे संभावित संसाधन कहलाते हैं। ठीक है, अगले प्रश्न की बात करते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 19, सामाजिक विज्ञान में सर्पिल पाठ्यचर्या का निम्नलिखित में से कौन सा लाभ है? पहला है अंतर्वस्तु आधारित सीखने को विकसित करने वाले अवसरों को बढ़ाना, संकल्पनाओं को अधिक उद्देश्यपूर्ण और प्रासंगिक बनाना। दूसरा है संकल्पना को अधिक उद्देश्यपूर्ण और प्रासंगिक बनाना। तीसरा है गहन समझ के साथ और एक लंबी समयावधि के लिए संकल्पनाओं का संधारण। और चौथा विकल्प है सभी विषयों में संकल्पनाओं का अनुप्रयोग करना। देखो यहाँ पर जो हमारा है, हमारी समझ विकसित होनी चाहिए और एक लंबी समयावधि के लिए उन संकल्पनाओं को हम धारण कर सकें, ऐसी क्षमता पैदा होनी चाहिए कि न हम रटें न कोई काम करें। ठीक है, क्योंकि रटना एनसीएफ 2005 मना करता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 20, मुगल वास्तुशिल्प यानी मुगल वास्तुकला मिश्रण है। पहला ऑप्शन है तुर्की व अफगान शैलियाँ, दूसरा है तुर्की व फारसी शैलियाँ, तीसरा अरब और भारतीय शैलियाँ, चौथा है फारसी और भारतीय शैलियाँ। तो मैंने आपसे कहा था मुगल काल वास्तुकला का, शिल्प कला का स्वर्णिम काल था। क्यों था? क्योंकि इन्होंने फारसी और भारतीय शैली को मिश्रित किया था। ठीक है, और स्वर्ण काल जो है वो गुप्त का कहलाता है। ठीक है, और वास्तुकला का स्वर्ण काल मुगल काल की वास्तु मुगल काल कहलाता है। और मुगल काल में मैंने आपको बताया था शाहजहां का काल कहलाता है।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, भारत की मानक देशांतर है। पहला लिखा है बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, दूसरा लिखा है तिरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर, तीसरा लिखा है बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर और चौथा लिखा है बयासी डिग्री पचास मिनट पूर्वी देशांतर। तो भारत का मानक देशांतर रेखा जो है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है, जो इलाहाबाद के निकट नैनी से गुजरती है। कहाँ से गुजरती है? इलाहाबाद के निकट नैनी से। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, कृषि की एक पद्धति जिसमें व्यापक स्तर पर आधुनिक आगतों का उपयोग और अधिक उत्पादकता प्राप्त करने के लिए किया जाता है कहलाती है। पहला स्थानांतरित कृषि, दूसरी है निर्वाह कृषि, तीसरा वाणिज्यिक कृषि और चौथी है गहन कृषि। उत्पादकता प्राप्त करना है तो जाहिर सी बात है ये वाणिज्यिक कृषि होगी और इसी में उत्पादन बढ़ाने के लिए अधिक आगतों का प्रयोग करना पड़ेगा और आधुनिक मशीनी का प्रयोग करना पड़ेगा, इसीलिए वाणिज्यिक कृषि है जिसमें ऐसा होता है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है? देखो, एक होता है परंपरागत और दूसरा होता है अपरंपरागत। ठीक, दो तरीके के ऊर्जा स्रोत हैं। अपरंपरागत की अगर हम बात करें या गैर परंपरागत की अगर हम बात करें तो हमारे पास आ जाते हैं पहला सौर ऊर्जा जो सूर्य से हमें मिलती है, दूसरी पवन ऊर्जा जो हमें हवा से मिलती है, और तीसरा जल ऊर्जा और चौथा ज्वारीय ऊर्जा। ये हमारे अपरंपरागत है, यानी कि ये कभी क्या नहीं होने, खत्म भी नहीं होने। और यहाँ पे देखो सौर ऊर्जा चला गया अपरंपरागत में, ज्वारीय चला गया, पवन चला गया, जीवाश्म हमारा बच गया जिसमें पेट्रोलियम है, कोयला है, ईंधन है, ये सारी चीजें जो है प्राकृतिक गैस है, ये सब आते हैं परंपरागत में। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 24, जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते हैं तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है औपनिवेशीकरण, दूसरा पुनर्जागरण, तीसरा महासंघ, चौथा व्यापारिक। तो हमारा यहाँ पे जो जवाब होगा वो होगा औपनिवेशीकरण। ठीक है, औपनिवेशीकरण क्या होता है? औपनिवेशीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें कोई राष्ट्र पिछड़े या कमजोर राष्ट्र पर अपना राजनीतिक व आर्थिक नीतियों को जबरदस्ती लागू करता है और उस देश के आर्थिक और सं, प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करता है, जैसे भारत का ब्रिटेन ने किया था और फिर भारत ने उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी प्राप्त की। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, उत्तरी अमेरिका का पूर्वी तट जापान के आसपास समुद्र मत्स्य प्रचुर है क्योंकि पहला है तट के साथ गर्म धारा बहती है, दूसरा है गर्म तथा ठंडी धाराओं का मिलन है, तीसरा तट के साथ एक ठंडी धारा बहती है, चौथा है दंतुरित तटीय क्षेत्र है, लेकिन जहाँ मछलियाँ बहुत ज़्यादा पर्याप्त मात्रा में हैं तो वहाँ इसलिए है कि वहाँ वनस्पति है, वहाँ गर्म और ठंडी धाराओं का मिलन होने से जो मछलियों का आहार है यानी कि जो वनस्पतियाँ हैं वहाँ ज़्यादा है, तो वहाँ मछलियाँ भी ज़्यादा हैं, मत्स्य प्रचुर मात्रा में हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, एक निश्चित क्षेत्र जहाँ रहने वाले सभी मतदाता अपना प्रतिनिधि चुनते हैं कहलाता है। पहला राज्य, दूसरा क्षेत्र, तीसरा सीमा, चौथा निर्वाचन क्षेत्र। आप जब पर्ची लेने जाते हैं तो उसमें लिखा होता है निर्वाचन क्षेत्र, यानी जिस निश्चित क्षेत्र में जहां रहने वाले सभी मतदाता अपना प्रतिनिधि चुनते हैं वो निर्वाचन क्षेत्र कहलाता है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में दांडी यात्रा को किसकी शुरुआत माना जाता है? तो दांडी यात्रा जो थी नमक कानून को तोड़ने के लिए थी और जिसके तहत उन्होंने नमक कानून को तोड़ा और इसी के साथ इन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ किया, जिसकी अगर हम तारीख की बात करें तो 5 अप्रैल 1930 की ये घटना है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 28, शास्त्रीय नृत्य के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला कथकली कथक शैली का शास्त्रीय रूप है, दूसरा है कथक शैली को शास्त्रीय नृत्य के रूप में मान्यता केवल स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात मिली, तीसरा है ये लोक नृत्यों से सदा श्रेष्ठ है, चौथा है शास्त्रीय नृत्यों के 8 मान्य रूप हैं। तो अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो सबसे सही बात है वो है शास्त्रीय नृत्य के 8 मान्य रूप है, जिसमें पहला है भारतनाट्यम। आपको ध्यान में रखने में कोई दिक्कत नहीं होगी, भारतनाट्यम। और भारतनाट्यम कहाँ का है? भारतनाट्यम आपका जो है वो है तमिलनाडु का। कहाँ का है? तमिलनाडु का।
आप इसको ये भी याद रखते हो, भारत और भात, भात मतलब चावल, ठीक है। फिर है मणिपुरी, जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, नामी मणिपुरी है तो जाहिर सी बात है कहाँ का है, मणिपुर का है। उसके बाद है कथक, ठीक है, सबसे ज़्यादा पान बनारस का फेमस है, यानी ये अपना कथक कहाँ का है, यूपी का, और कत्था चूने मिलाया जाता है। फिर आया कथक कली, ठीक है, इसी में कंफ्यूजन होता है कथक कली और कथक में। कथक आपका चला गया कत्थे में यूपी, और कथक कली के लिए आ गया कैसे कथक कैसे केरल, ठीक है। अब आगे की बात करें तो मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम भी आपका जो है कथक कली के साथ है, मोहिनी अट्टम, ठीक। तो एक दो तीन चार पाँच हो गए आपके, ठीक है। अब हमारे जो बचे हैं उसके बाद है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी को अगर हम ये पढ़ लें कच्ची पूड़ी, तो कच्ची पूड़ी कौन खा सकते हैं, अंधे लोग खा सकते हैं। याद करने का तरीका है, इससे कोई मतलब आहत ना हो, आंध्र प्रदेश, ठीक है। फिर अगला है ओडिसी, जो आपको याद ही रह जाएगा, ओडिसी है कहाँ का, ओडिशा का, ठीक है। और इसके आगे अगर हम बात करें तो सांतरिया जो असम का है, सांतरिया जो असम का है, तो आप कोशिश करिएगा दो बार इसको लिख करके करने की, आपको आठों के आठों शास्त्रीय नृत्य के नाम और उनका क्षेत्र आपको याद हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या उनतीस, निम्नलिखित में से कौन सा अपरदन स्थल रूप है? पहला हिमोड, दूसरा छत्रकशिला, तीसरा है लोएस, चौथा है डेल्टा। अपरदन के द्वारा छत्रकशिला का निर्माण होता है। इसके निर्माण के लिए वायु, जल और भूस्खलन महत्वपूर्ण कारक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, भारत में राज्य के राज्यपाल की यानी कि गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है? पहला प्रधानमंत्री, दूसरा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, तीसरा भारत के राष्ट्रपति, चौथा संसद। इसको राज्यपाल को कहा जाता है, ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत है। और इसके अगर अनुच्छेद की बात करें अपने संविधान के अनुसार तो एक सौ पचपनवें अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति जो है राज्यपाल की नियुक्ति का अधिकार रखता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या इकतीस, विश्व की 80 प्रतिशत से अधिक जनसंख्या निवास करती है। पहला उत्तरी अमेरिका तथा एशिया, दूसरा एशिया तथा यूरोप, तीसरा एशिया तथा अफ्रीका, चौथा है एशिया तथा दक्षिण अमेरिका। तो यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा जनसंख्या वो एशिया और अफ्रीका में निवास करती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संसद के कार्य प्रकरण को पढ़ाने की सर्वोत्कृष्ट तरीका है? आपने सुना होगा आज संसद वो हो गई, स्टॉप हो गई, रोक दिया गया, वो क्या होता है? तो इस संसद के कार्य को समझने के लिए हमें क्या करना चाहिए? पहला, मुद्दों पर सहमति बनाने के लिए वाद विवाद का आयोजन करना चाहिए। दूसरा, प्रयोजन कार्य। तीसरा, व्याख्यान पद्धति। चौथा, कहानी पद्धति। तो यहाँ पर हमारा जो सही जवाब होगा, जो मुद्दे होते हैं संसद में जहाँ बहस होती है, तो वो वाद विवाद का आयोजन करके हम संसद के कार्य प्रकरण को अच्छे से समझा सकते हैं। तो हमें वाद विवाद का आयोजन करना चाहिए किसी मुद्दे को लेके, पक्ष और विपक्ष में। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या तैंतीस, सतत और व्यापक मूल्यांकन मुख्य रूप से खाली जगह पर बल देता है। पहला है मस्तिष्क, हृदय और हाथ की शिक्षा पर। दूसरा है कमजोर अयोग्य विद्यार्थियों को उच्च स्तर पर प्रोन्नत करने के लिए। तीसरा है बच्चे के सुधार के लिए लगातार परीक्षण करने में। और चौथा है बच्चे के व्यवहार का सतत अवलोकन करने के लिए। जो सतत और व्यापक मूल्यांकन होता है वो बच्चे के व्यवहार का सतत अवलोकन करने के लिए होता है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 यानी एनसीएफ सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की संस्तुति करती है। इसके अंतर्गत बालक के व्यवहार का सतत अवलोकन करने की बात कहती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या चौंतीस, सामाजिक विज्ञान की शिक्षिका अक्षर वस्तुनिष्ठ, अक्षर यानी कि अक्षर वस्तुनिष्ठ प्रश्न वाले रूपात्मक आकलन करती है, लेकिन उसे उसके द्वारा विकसित परीक्षण की विश्वसनीयता को बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? पहला लिखा है ये पता लगाना चाहिए कि अन्य शिक्षक क्या करते हैं। दूसरा, प्रश्नों की संख्या बढ़ानी चाहिए। तीसरा है मानकीकृत परीक्षण का प्रयोग करना चाहिए। तीसरा, एनसीईआरटी का प्रकाशित उदाहरण रूपी पुस्तिकाओं में दिए गए प्रश्नों का प्रयोग करना चाहिए। ठीक, तो यहाँ पर यह पता लगाना चाहिए हम लोगों को कि अन्य शिक्षक उस विकसित प्रणाली के लिए और क्या करते हैं। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है सामाजिक विज्ञान को बच्चों को खाली जगह के साथ लेस करना चाहिए। पहला, स्वतंत्र रूप से चिंतन करने की योग्यता के साथ लेस होना चाहिए। दूसरा है सामाजिक व्यवहारों का बचाव करने की, भाई सामाजिक व्यवहारों का बचाव तो नहीं कर रहे, सामाजिक पढ़ना है। जेंडर के बारे में सामाजिक नियमों का पालन करने की, जेंडर विभेदता नहीं करना है। सामाजिक दबाव को झेलने की, नहीं सामाजिक दबाव को नहीं झेलना है, कुरीतियों को हटाना है। तो स्वतंत्र रूप से चिंतन करने की योग्यता के साथ लेस करना चाहिए। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या छत्तीस, निम्नलिखित में से कौन सी अनन्य अधिगम की विशेषता है? अनन्य का मतलब होता है पारस्परिक, पारस्परिक अधिगम की विशेषता है। पहला है शिक्षक सक्रिय रूप से शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए परस्पर आदान प्रदान करता है। दूसरा कह रहा है शिक्षिका विद्यालय में कार्य करते हुए अपनी शिक्षा को पूरा करती है, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है। सीखने का उत्तरदायित्व विद्यार्थियों और शिक्षक दोनों के द्वारा साझा किया जाता है। यही सत्य है कि सीखने का उत्तरदायित्व दोनों पक्ष के ओर द्वारा साझा किया जाता है। यही पारस्परिक अनन्य अधिगम की विशेषता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। समाज विज्ञानों के नियामक मानदंड संबंधी आयाम निम्नलिखित आयामों में से किसे शामिल करता है? पहला उपयोगिता, दूसरा अकाट्यता, तीसरा प्रासंगिकता, चौथा समानता। और यहाँ का जवाब होगा समानता, क्योंकि समाज विज्ञान के नियामक तथा मानदंड संबंधी आयाम में समानता को शामिल किया गया है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारे पास प्रश्न संख्या अड़तीस, मौसमी उपकरणों के द्वारा मौसम संबंधी सूचनाएं एकत्र करना उदाहरण है। देखो यहाँ पर आंकड़े जो होते हैं प्राथमिक होते हैं और द्वितीयक होते हैं, दो प्रकार के आंकड़े होते हैं। प्राथमिक वो आंकड़े होते हैं जिनको हम खुद अपने हाथ से तैयार करते हैं, और द्वितीयक वो आंकड़े होते हैं जो किसी के द्वारा तैयार किए गए हैं और उनका हम उपयोग करते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न क्या लिखा है कि मौसमी उपकरणों के द्वारा मौसम संबंधी सूचनाएं एकत्रित करना, यानी हम खुद उन उपकरणों का प्रयोग करेंगे और मौसम के बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे, यानी ये हमारा प्राथमिक आंकड़े में आएगा। अगर हम ऐसा कह दें कि हमने पाँच दिन का पेपर पढ़ करके वहाँ से मौसम के उथल पुथल के बारे में, जैसे पिछला टॉपिक था कि जलवायु और मौसम पढ़ाना है तो उसकी शुरुआत कैसे की जाए प्रकरण की, तो कहा गया कि भाई पाँच दिन का जो पेपर की कटिंग से हम जो उतार चढ़ाव हो रहा टेम्परेचर में उसकी बात करें, तो वो द्वितीयक आंकड़े थे क्योंकि पेपर ने उसको इकट्ठा किया और हमने पेपर की कटिंग कर ली। अब अगर हम खुद मौसमी उपकरणों का प्रयोग करके मौसम संबंधी सूचनाओं को एकत्रित करेंगे तो वो प्राथमिक आंकड़े होंगे। ठीक है, बात ध्यान रखिएगा, प्राथमिक आंकड़े वो आंकड़े हैं जो हम स्वयं एकत्रित करते हैं और द्वितीयक आंकड़े वो आंकड़े हैं जिनको हम कहीं से वो आंकड़े तैयार है और उनका इस्तेमाल कर लेते हैं, वो द्वितीयक आंकड़े हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है प्राथमिक पीढ़ी के अधिगमकर्ता के अभिभावक, यानी कि जो लर्नर है उसके गार्जियंस, शिक्षक अभिभावक संघ में अपने बच्चों की शैक्षिक समस्याओं से निपटने में अपनी अयोग्यता का अभिव्यक्त करते हैं। यानी जो मीटिंग होती है और पीटीए जो होती है, पेरेंट टीचर मीटिंग, तो उस मीटिंग में वो बताते हैं कि हमारे बच्चों की शैक्षिक जो समस्याएं हैं उनमें हम लोग उसको निपटने में असमर्थ हैं। तो एक शिक्षक होने के नाते आप उन अभिभावक को क्या कहेंगे? पहला है, उन्हें ये बताते हुए तसल्ली देंगे कि अपने बच्चों के बारे में उनका ज्ञान उन बच्चों से व्यवहार करने में सहायता करने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। दूसरा, उन्हें घर पर विभिन्न प्रकार की अधिगम सामग्री से समृद्ध वातावरण उपलब्ध कराने के लिए कहेंगे। भाई किसी के पास नहीं है तो कहाँ से कराएगा। तीसरा है, उन्हें प्रौढ़ शिक्षा के लिए स्थापित केंद्रों में जाने के लिए कह देंगे। भाई बच्चा आया है प्राथमिक स्तर का, उसको प्रौढ़ शिक्षा कैसे भेज दोगे। और चौथा है, उन्हें अपने बच्चों द्वारा घर पर पढ़ाई पर दिए जाने वाले समय को ध्यानपूर्वक देखने के लिए कहेंगे। हाँ, कि जब आपको बच्चे को आपने पढ़ने के लिए टाइम दिया है कि आपको दो घंटे पढ़ना है, उस दो घंटे में वो क्या करता है, इस चीज़ पे अगर ध्यान देंगे तो उनकी शैक्षणिक जो एजुकेशनल प्रॉब्लम है वो समाप्त हो जाएगी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, लोकतांत्रिक राजतंत्र पढ़ाते समय सामाजिक विज्ञानों की शिक्षिका अपनी कक्षा से बातचीत करने के लिए स्थानीय कॉलेज से राजनीति विज्ञान के विशेषज्ञ को आमंत्रित करती है। यानी एक कक्षा है सामाजिक विज्ञान की जिसमें शिक्षिका वहाँ के किसी ऊंचे मतलब ऊंची क्लास वाले कॉलेज से राजनीतिक विज्ञान के विशेषज्ञ को आमंत्रित करती है। इससे पहले कि विशेषज्ञ उसकी कक्षा से बातचीत करे, शिक्षिका को निम्नलिखित में से किसकी साझेदारी उनके साथ करनी चाहिए? पहला है, कक्षा में कुछ ऐसे विद्यार्थी हैं जो आरक्षित श्रेणी के हैं। देखो, शिक्षा जो है वो सभी के लिए बराबर है, इसमें ओबीसी, एससी, जनरल ये सब कुछ नहीं है। दूसरा है, इस प्रकरण के लिए अनुदेशनात्मक उद्देश्य है। तीसरा है, कक्षा के लिए प्रस्तावित पाठ्य पुस्तक नहीं हो सकती। इस प्रकरण पर आधारित आकलनों का प्रकार ये भी नहीं हो सकता। यहाँ पर होगा इस प्रकरण के लिए अनुदेशनात्मक उद्देश्य जो है वो हल होंगे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या इकतालीस, राष्ट्रीय स्तर पर सामाजिक विज्ञान की पुस्तक की निम्नलिखित में से कौन सी सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता है? पहला, इसे ऐसा होना चाहिए ताकि सभी सामाजिक समूह उसके साथ संबंधित हो सके। यानी सामाजिक विज्ञान हम पढ़ रहे हैं और उसमें समाज की अगर कोई बात छूट गई तो वो किताब कैसी। इसलिए जितने भी सामाजिक समूह हैं उनके साथ संबंध करते हुए ऐसी होनी चाहिए। दूसरा कह रहा है, इसे विशेष का इतिहास लिखने में किसी विशेष धारा विशेष का अनुगमन नहीं करना चाहिए। ठीक है। फिर कह रहा है, इसमें अधिक लंबी पाठ्य सामग्री शामिल नहीं होनी चाहिए क्योंकि लंबी पाठ्य सामग्री को याद करने में बच्चों को कठिनाई होती है। एनसीएफ 2005 ही इसकी मना करता है।
उसे स्पष्ट और व्यवस्थित रूप में सूचना उपलब्ध कराई जाए ताकि वो याद करने में मदद मिल सके। याद करने की बात भी एनसीएफ 2005 मना करता है। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे, जिसमें हम पहले ऑप्शन की तरफ जाएंगे जिसमें सामाजिक समूह है उसके साथ जो सभी संबंधित है उनको हम लोग शामिल करेंगे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्न में से कौन सी शिक्षण सहायक सामग्री महाद्वीपों के आनुपातिक क्षेत्र और आकार को दर्शाने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त होगी? पहला विकल्प ग्लोब, दूसरा विश्व का राजनीतिक मानचित्र, तीसरा विश्व का भौतिक मानचित्र और चौथा पृथ्वी का पोस्टर। अरे भाई, हमें समझाना क्या है? महाद्वीप। तो महाद्वीप के लिए हमारा कार्य ग्लोब से हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, एक कक्षा में कुछ आदिम जनजाति के बच्चे शामिल हैं तथा इसके कारण उस कक्षा में सांस्कृतिक विविधता का माहौल है। शिक्षक द्वारा इसका प्रभावी ढंग से इस्तेमाल करने हेतु निम्नलिखित में से कौन सा तरीका सबसे उपयुक्त होगा? पहला विकल्प है विद्यार्थियों से अपनी संस्कृति और उनके द्वारा सबसे अधिक मूल्यवान अथवा सम्मानित बिंदुओं से जुड़े प्रकरणों पर क्रियात्मक शोध के लिए कहना। ठीक है, और दूसरा कह रहा है कि आदिम जनजाति शिल्पकृतियों और पोशाकों को प्रदर्शित करना। तीसरा कह रहा है आदिम जनजातियों के विद्यार्थियों से कहना कि वह अपनी जनजाति के बारे में बताए और पढ़ाए जाने वाले प्रकरण के साथ उसके साथ जोड़ना। फिर चौथा कह रहा है स्वतंत्रता आंदोलन में बिरसा मुंडा का स्वतंत्रता सेनानियों की भूमिका में जो रोल हुआ था, भूमिका दी थी, उसको उजागर करना। देखो, हमें यहाँ पर जो है विद्यार्थियों को उनसे अपनी संस्कृति और उनसे द्वारा अधिक मूल्यवान अथवा सम्मानित बिंदुओं से जुड़े प्रकरणों पर क्रियात्मक शोध करवाना। ठीक है, एक्शन रिसर्च। आगे चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पूरा पाषाण स्थल है? पाषाण यानी प्रस्तर, पत्थर का युग, और पूरा पाषाण यानी कि सबसे पहले वाला। तो भीमबेटका, बुर्ज होम, इनाम गांव, कल्लर। तो यहाँ पर जो सही जवाब है वो है भीमबेटका। एमपी में भोपाल में स्थित है। यहाँ पर भीमबेटका की गुफाएं हैं जिनके बारे में जो पूरा पाषाण के बारे में वक्तव्य या पूरा पाषाण के बारे में बताती है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, खाली जगह के अलावा निम्नलिखित कारक सामाजिक विज्ञान शिक्षण के आधार पर निर्माण करते हैं। पहला, पाठ्य सामग्री पर सूचनाओं का स्थानांतरित करने। दूसरा, समाज की आलोचनात्मक समझ विकसित करने। तीसरा, विश्लेषणात्मक कौशल को बढ़ावा देने। चौथा है, वैश्विक दुनिया में समायोजन के लिए सामाजिक कौशलों को बढ़ावा देने। तो मैं आपको बता दूं कि पाठ्य पुस्तक पर सूचनाओं का स्थानांतरण करने के अलावा निम्नलिखित कारक सामाजिक विज्ञान शिक्षण के आधार के निर्माण हैं। केवल जो पाठ में लिखी हुई बातें हैं उन्हीं को हमें नहीं बताना है, समाज की आलोचनात्मक समझ विकसित करनी है, विश्लेषणात्मक कौशल को बढ़ावा देना है और वैश्विक दुनिया में समायोजन के लिए सामाजिक कौशल को बढ़ावा देना है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से कौन सा प्रारंभिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान के संदर्भ में सही है? पहला विकल्प है इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, समाजशास्त्र। दूसरा है इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र और तीसरा है इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र। चौथा है इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान और समाजशास्त्र। जो एनसीएफ 2005 है उसने जो सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत जिन विषयों को शामिल करने के लिए कहा गया है वह इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र। आपने CTET पेपर देखा होगा, इन चार टॉपिक से ही 30 क्वेश्चन होते हैं और 30 क्वेश्चन पेडागोगी के होते हैं जो अभी हम लोग कर रहे हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या सैतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के फॉर्मेटिव मूल्यांकन के लिए सुझाव नहीं है? पहला है अधिक आवृत्ति से परीक्षण करना, दूसरा है प्राथमिक पाठ्य सामग्री के लिए प्रमाणिक स्रोतों का उपयोग करना, तीसरा है स्रोत आधारित विश्लेषण करना और चौथा है मॉडल तथा चार्ट। तो अधिक आवृत्ति से परीक्षण करना ये कभी फॉर्मेटिव मूल्यांकन का तत्व नहीं होगा। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 48, मानचित्र को समझने की सर्वव्यापी भाषा को समझा जा सकता है वर्णमाला अक्षरों से। यहाँ पे वित्त लिखा है, वित्त नहीं विषय है, विषय संबंधी मानचित्रों द्वारा। तीसरा है रूढ़ चिन्हों द्वारा, चौथा है रेखा चित्र द्वारा। तो हमारा सही जवाब होगा जो रूढ़ी चिन्ह होते हैं, पहाड़ के लिए अलग, सड़क के लिए अलग, रेल के लिए अलग, उन चिन्हों के द्वारा मानचित्र को समझने के लिए हम लोग आसानी से सर्वव्यापी भाषा है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, सूफी संतों के मकबरा को कहा जाता है। तो सूफी संत के मकबरों को पहला ऑप्शन लिखा है इबादतगाह, दूसरा लिखा है दरगाह, तीसरा लिखा है खानकाह। तो जो सूफी संतों की, जैसे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ठीक है, अजमेर में, वो क्या है? दरगाह है, ठीक है।
और खानकाह का संबंध भी सूफी संतों से ही है। जहाँ इन लोगों की बैठक होती थी उसे खानकाह कहा जाता था। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते। अब हमारा प्रश्न है अटलांटिक महासागर के विषय में निम्नलिखित तथ्य पढ़ें। पहला लिखा है ये अंग्रेजी के एस आकार का है, बिल्कुल सही बात है। फिर लिखा है इसकी तट रेखा सरल रेखीय और निर्बाध है, ऐसा नहीं है। ठीक है ना, तो यहाँ से जो है इसकी तट रेखा जो है तंतुरित तट रेखा इसकी है, जो प्राकृतिक पोताश्रय एवं जैसे तंतुरित शब्द पीछे आया था तो यहाँ की तट रेखा जो है सरल रेखीय और निर्बाध नहीं है, तंतुरित है, दंतुरित। ठीक है, फिर लिखा है व्यापारिक दृष्टि से सबसे व्यस्त बंदरगाह है, ये भी सही है, यानी ए और सी इसकी विशेषताएं सही है। और ये सेकेंड नंबर का जो है बड़ा महासागर है, मैं आपको बता दूं। और अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा गर्त प्यूर्टो रिको है और इस महासागर में विश्व प्रसिद्ध बरमूडा त्रिभुज भी है। ये इसकी विशेषताएं हैं चार पांच जो आपको बता दी है, ताकि आपको आगे चल के कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है मौर्य शासक अशोक द्वारा लड़ी गई लड़ाई का स्थल कलिंग वर्तमान में कहाँ पर है? तो कलिंग जो है वर्तमान में केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, ओडिशा। तो जो वर्तमान है ये ओडिशा राज्य में स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है जीवन की उत्पत्ति या विकास के शिक्षण हेतु अध्यापक को अवश्य भ्रमण करना चाहिए कहाँ पर? पहला चिड़ियाघर, दूसरा जीव संरक्षण उद्यान यानी कि पशु अभ्यारण्य, तीसरा है प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय और चौथा है पुरातात्विक संग्रहालय। तो सामाजिक विज्ञान के शिक्षक को जीवन की उत्पत्ति या विकास के शिक्षण हेतु अध्यापक द्वारा बच्चों को प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय का भ्रमण कराना चाहिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है निम्नलिखित में से कहाँ सभी अक्षांशों पर दोपहर का सूर्य वर्ष में कम से कम एक बार सीधा पड़ता है? पहला है कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य, दूसरा आर्कटिक वृत्त और अंटार्कटिक वृत्त के मध्य, तीसरा केवल कर्क रेखा और विषुवत वृत्त के मध्य, चौथा है केवल मकर रेखा और विषुवत वृत्त के मध्य। तो ये जो होता है वो होता है कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य अक्षांशों पर दोपहर को सूर्य वर्ष में कम से कम एक बार सीधा अवश्य चमकता है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है अभिवृत्ति और मूल्यों का आकलन करते समय सामाजिक विज्ञान के शिक्षक निम्नलिखित में से किस विवरण संकेत को अधिभार देंगे, यानी किसको ज़्यादा प्रेशर करेंगे? पहला, दूसरे बच्चों के साथ श्रेय की साझेदारी ना करना। दूसरा, रोजाना शिक्षक का अभिवादन न करना, ये तो नहीं होगा। दूसरे के विचारों को निष्क्रिय रूप से स्वीकार करना, ये भी नहीं है क्योंकि विश्लेषणात्मक जानना चाहते हैं। चौथा कह रहा है प्रश्न पूछने के लिए स्वतंत्र महसूस करना, ये भी नहीं है, स्वतंत्रता दी ही जानी चाहिए। तो यहाँ पर होगा दूसरे बच्चों के साथ श्रेय की साझेदारी न करना। अगर विद्यार्थी दूसरे बच्चों के साथ श्रेय की साझेदारी नहीं करते हैं तो अभिवृत्ति एवं मूल्यों का आकलन करते समय सामाजिक विज्ञान का शिक्षक विद्यार्थी की इस प्रवृत्ति की गणना कर सकता है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, सामाजिक विज्ञान के किसी शिक्षक के लिए कक्षा में हाल में हुई चर्चा के बारे में कौन सा तत्व सर्वाधिक ध्यान देने योग्य है? पहला लिखा है, कोई भी विद्यार्थी दूसरे विद्यार्थियों से पूर्ण रूपेण सहमत नहीं था। दूसरा, विद्यार्थियों ने सह विद्यार्थियों की बात सुनने से बिल्कुल मना कर दिया। तो फिर कह रहा है विद्यार्थी सीधे ही अपने सह विद्यार्थियों से प्रश्न करने लगे। और चौथा कह रहा है विद्यार्थियों ने अपने सह विद्यार्थियों के बीच में ही टोकना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर सबसे पहली बात यह है कि कुछ विद्यार्थी पूर्ण रूप से सहमत ही नहीं थे, कोई भी विद्यार्थी, तो ये बात गड़बड़ है। यदि किसी कक्षा में सामूहिक चर्चा संपन्न कराई जाती है तो विद्यार्थी एक दूसरे को आंकते हैं, सहमत और असहमत होते हैं और एक दूसरे से प्रश्न करते हैं। इन सब गतिविधियों में महत्वपूर्ण विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना है, लेकिन सहमत और असहमत वाली बात ध्यान देना, यहाँ पर कोई विद्यार्थी दूसरे विद्यार्थियों से पूर्ण रूप से सहमत नहीं था, ये बात गड़बड़ है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, सामाजिक विज्ञान में योगात्मक आकलन में इक्यावन विद्यार्थियों की कक्षा का मध्यांक 36 है, यानी माध्यिका 36 है। ये सुझाव देता है कि अधिकांश विद्यार्थियों ने 36 से 46 अंक प्राप्त किए हैं, नहीं। उनका द्वारा 36% विषय वस्तु सीखी गई है, नहीं। 25 विद्यार्थी जो मध्यांक होता है उसमें 25 इधर और 25 इधर की साइड गिन सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं जो मध्य अंक होता है वो उसके आधे इधर होते हैं और आधे इधर होते हैं, यानी 25 विद्यार्थियों के अंक 36 के बराबर या ऊपर है, या 25 विद्यार्थियों के अंक 36 के बराबर या नीचे हैं, तो इस तरीके से होगा। अधिकांश विद्यार्थियों के अंक 36 से नीचे हैं, ये नहीं हो सकता, क्योंकि आधे और आधे बीच का नंबर मध्यांक होता है, जिसे मध्यका कहा जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या सत्तावन, भूमि की एक संकरी पट्टी जो दो बड़े भूखंडों को जोड़ती है उसे जाना जाता है। पहला है द्वीप, दूसरा जल संधि, तीसरा भूसंधि, चौथा है खाड़ी। तो हमारा सही जवाब है दो भूखंडों को जोड़ता है वो भूसंधि कहलाती है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, जैवमंडल के विषय में सबसे उपयुक्त है। तो जलमंडल, वायुमंडल और भूमि, भूमंडल, ये तीनों चीज़ें होती है और तीनों चीज़ें जहाँ मिलती है वहाँ पौधे और पशु भी आ जाते हैं। तो यहाँ पे भू, जल, वायु जो अभी जैवमंडल के लिए बताया था वही यहाँ पर सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न क्या उनसठ, निम्न में से कौन सा विविधता को बढ़ावा देता है? अपने गांव जाना, रेलगाड़ी में यात्रा करना, अपनी मातृभाषा में बोलना, अपने त्योहारों को मनाना। त्योहार तो जब आएंगे तब मनाएंगे, लेकिन मातृभाषा को तो हमें बोलने से तुरंत विविधता को बढ़ावा मिल जाएगा। सब अपनी अपनी भाषाओं में बोलेंगे तो विविधता हो जाएगी, ठीक है, और इससे विविधता बढ़ती चली जाएगी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा साठवां प्रश्न, सन 2012 निम्नलिखित में से किस प्रकार से लिखा जा सकता है? पहला है एडी 2012, दूसरा लिखा एपी 2012, तीसरा लिखा बीपी 2012, फिर लिखा है ईसी 2012। तो एनो डोमिनी के हिसाब से जो ईसाई के जो ईश्वर हैं, जूलियन और ग्रेगरियन कैलेंडर की बात करें तो उसके लिए जो उनके कैलेंडर के पहले का समय है वो आपका कहलाता है बीसी बिफोर क्राइस्ट और एडी कहलाता है एनो डोमिनी, ठीक है। तो यहाँ पे होगा एनो डोमिनी 2012, ठीक है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक करें और शेयर करें। कोई बात नहीं समझ में आई है तो कमेंट करें। अगले पेपर कराते समय आपको उस बात के बारे में बता दिया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।